आदरणीय भगवान, अभी पाँच दिन पहले की बात है, Accenture ने अपने प्रमोशंस में कटौती करी थी। परिणाम स्वरूप भारतीय IT stocks की जबरदस्त कोने में ले जाकर पिटाई कर दी गई। उस गिरावट के दौरान भी मैंने अपने क्लाइंट्स से करबद्ध निवेदन किया था कि Accenture का प्रमोशन जो डिले हो रहा है ये इनके पुराने पाप हैं। Share Market भविष्य देखता है। अब आप देख लीजिए, ब्याज दरें कटी थी, उसके परिणाम स्वरूप Accenture का कहना है कि उनका जो रेवेन्यू है वो बढ़ जाएगा। रेवेन्यू गाइडेंस को तीन से छह परसेंट बढ़ा दिया गया है। और तो और Accenture चार बिलियन डॉलर का, जी हाँ, चार बिलियन डॉलर का भारी भरकम बायबैक लेकर आ रही है। याद होगा मेरे सभी क्लाइंट्स को, मैं पहले से ही निवेदन कर रहा था कि भारतीय IT कंपनियाँ मोटे कैश के ऊपर बैठी हुई हैं, वो निश्चित रूप से निश्चित रूप से इसकी संभावना है कि वो बायबैक का ऐलान करेंगी, इस तिमाही में करेंगी, नहीं तो अगली तिमाहियों में बायबैक आएँगे। भारतीय IT कंपनियों के रिजल्ट आने वाले हैं अक्टूबर महीने में, उससे ठीक पहले Accenture के रिजल्ट्स ने बेहद अच्छा, जी हाँ, शानदार मौसम बना दिया है। भारतीय IT sector का स्वर्णिम युग चालू होने वाला है। सबसे अच्छी बात यह है कि ये जो डिमांड बढ़ रही है वह एआई प्रोजेक्ट्स के कारण हो रहा है। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बूम आ रहा है। जाहिर है भारतीय IT कंपनियों को उसका सीधा लाभ होगा। अब आपका सवाल होगा कि IT sector में किन कंपनियों में निवेश करना है, कब निवेश करना है, इस बारे में आपको यदि मेरी मदद चाहिए तो ऐसा कर पाना मुझे संतुष्टिप्रद होगा। आप बस इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी गई है, उस पर क्लिक करके अभी के अभी मेरा क्लाइंट बन जाइएगा श्रीमंत।